हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 Lesson-6 आर्थिक राष्ट्रवाद पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, जब हम आर्थिक राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि आर्थिक राष्ट्रवाद विचार विचारधारा जो है उसका विकास किस प्रकार से हुआ, भारत के संदर्भ में आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है और भारत के अंदर में कौन-कौन से राष्ट्रवादी नेता रहे जो आर्थिक राष्ट्रवाद का समर्थन करते थे, ठीक है, और आर्थिक राष्ट्रवाद का उपनिवेशिक काल के अंदर में क्या स्वरूप रहा उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इस लेसन में से अक्सर क्वेश्चंस बनकर आते हैं Exam के अंदर में। तीन पॉइंट के अंदर में हम पूरे इस लेसन को खत्म करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे आर्थिक राष्ट्रवाद के बारे में, आर्थिक राष्ट्रवाद की विचारधारा के बारे में और भारत के संदर्भ में आर्थिक राष्ट्रवाद के बारे में। स्टार्ट करते हैं अपना लेसन दोस्तों बिना समय को गवाए हुए। आर्थिक राष्ट्रवाद है क्या? सबसे पहले अगर ये क्वेश्चन हमारे माइंड में आता है तो यहाँ पे दो चीज़ें जानना बहुत जरूरी है। पहला आता है कि राष्ट्र किसे कहते हैं, ठीक है। आर्थिक राष्ट्रवाद को जानने से पहले आपको राष्ट्र को जानना बहुत जरूरी है। किसी भी भूखंड, ठीक है, जिस क्षेत्र में आप रहते हो, जहां पे एक रूल रेगुलेशन नियम है, कानून है, एक राज्य है, ठीक है, भूखंड है, ठीक है, उसको हम राष्ट्र के तौर पर संबोधित करते हैं, ठीक है। सो हम सिंपल सी बात है, कहने का मतलब क्या, जिस भी क्षेत्र पे रहते हो, जमीन का टुकड़ा है ना, चाहे आप चांद पे क्यों ना रहे हो, जमीन का टुकड़ा है ना, जहां पे एक राज्य के तौर पर जिसकी एक सीमा है, जिसका एक भूखंड है, जिसको रूल रेगुलेट करने के लिए एक प्रशासन व्यवस्था, एक नियम है, कानून है, उसको हम राष्ट्र के तौर पर संबोधित करते हैं, ठीक है। राष्ट्र हो गया हमारे लिए। दूसरा यहाँ पे हमें जानना बहुत जरूरी है राष्ट्रवाद, ठीक है। अगर आप राष्ट्रवाद जान, जान गए, ठीक है, तो आप समझ लीजिए आर्थिक राष्ट्रवाद भी जान गए। राष्ट्रवाद क्या होता है? जिस भी हम भूखंड पे रह रहे हैं उसको हमने राष्ट्र कहा और उस राष्ट्र के प्रति जो हमारी भावना है उसको हम राष्ट्रवाद कहते हैं। राष्ट्र के प्रति आने वाली भावना या होने वाली भावना जो भी हमारे मन में है, जो भी हम उसके लिए करते हैं काम, वो राष्ट्रवाद कहलाता है। किस तरह का काम? जहां पर हम सर्वोपरि राष्ट्र को मानते हैं कि भैया सबसे ऊंचा राष्ट्र है। हम इंडिया से कहीं बाहर जाते हैं, भारत से कहीं बाहर जाते हैं, विदेश में रहते हैं, पर हम अपने देश के लिए बोलते हैं कि हम भारतीय हैं। हम ये नहीं बोलते हैं मैं बिहार से आया हूँ, मैं नहीं बोलता बंगाल से आया हूँ, दिल्ली से आया हूँ, पंजाब से आया हूँ। हम वहाँ पे क्या बोलते हैं कि वी आर इंडियंस, हम भारतीय हैं, हम भारत से हैं, ठीक है, और अपनी राष्ट्र की भावना वहाँ पे बोलते हैं, जनगण मन गाते हैं, ठीक है, वंदे मातरम बोलते हैं, तो वो हमारी राष्ट्र की भावना है। कोई हमारे देश के लिए बोलता है वहाँ पे बुरा तो हमें बुरा लगता है, ठीक है, तो वो चीज़ें हैं। वहाँ पे हम बंगाल को नहीं दिखाते कि हम बंगाल से हैं, हम तमिलनाडु से हैं, हम केरल से हैं, ये नहीं दिखाते। हम वहाँ से ये दिखाते हैं कि हम भारत से हैं। तो वो जो भावना होती है ना, उसको हम राष्ट्रवाद कहते हैं, ठीक है। जहाँ पे हम राष्ट्र को इंपॉर्टेंस देते हैं, जिस जगह से हम बिलोंग करते हैं उसको हम इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है, समझ में आता है। ये नहीं कि सिर्फ ये राष्ट्रवाद की भावना भारत के अंदर में ही है, हर देश के अंदर में होती है अपनी अपनी राष्ट्रवाद की भावना।
राष्ट्रवाद का जो चैप्टर आपने पीछे पढ़ा था उसके अंदर में मैंने बताया भी था कि राष्ट्रवाद की जो भावना है किस प्रकार से बनी, कब आया, कैसे आया, उसके बारे में पूरा मैंने आपको डिटेल में बताया था। अब हम बात करते हैं आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है। अब देखो, राष्ट्र मतलब क्या, एक भूखंड का टुकड़ा। राष्ट्रवाद मतलब क्या, उस भूखंड के टुकड़े के लिए जो हमारी सर्वोपरि अहमियत है उसकी हम बात करते हैं। और आर्थिक राष्ट्रवाद के मतलब क्या, कि आर्थिक संदर्भ में हम उस भूखंड के टुकड़े को लेते हुए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है उसकी बात करते हैं, मतलब अपने हित की बात करते हैं आर्थिक संदर्भ में, वो हो जाता है आपका आर्थिक राष्ट्रवाद। इसके अंदर में आता क्या है, तो आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में स्वदेशी उद्योग, जो भी स्वदेशी उद्योग है ना, उसकी हम बढ़ावा बढ़ावा देने की बात करते हैं कि भैया स्वदेशी उद्योगों को बढ़ावा मिले, घरेलू जो उद्योग है उनको बढ़ावा मिले। जैसे मान लो दो बंदे बिजनेस कर रहे हैं, दो लोग बिजनेस कर रहे हैं, एक क्या है देसी बंदा है जो भारत का ही है और एक विदेश से आया हुआ है। तो आर्थिक राष्ट्रवाद के संदर्भ में देसी बंदे को ज़्यादा सपोर्ट किया जाएगा जबकि विदेशी को सपोर्ट नहीं किया जाएगा। तो वहाँ पे स्वदेशी उद्योगों को बढ़ावा देने की बात करते हैं, स्वदेशी रोजगार को बढ़ावा देने की बात करते हैं, स्वदेशी जो व्यापार है उसको सक्षम बनाने की बात करते हैं। यहाँ पे भूमंडलीकरण, ठीक है, वैश्वीकरण, भूमंडलीकरण, ग्लोबलाइजेशन, उसको निषेध करने की बात करते हैं कि वो क्या होना चाहिए, निषेध होना चाहिए, उसके ऊपर पाबंदी लगी जानी चाहिए, इसकी बात करते हैं। भूमंडलीकरण होता क्या है, भूमंडलीकरण को ही ग्लोबलाइजेशन बोलते हैं, भूमंडलीकरण को ही वैश्वीकरण बोलते हैं, तीनों एक ही वर्ड है। इसका मतलब होता क्या है, तो यहाँ पर इसका मतलब ये होता है कि भूमंडलीकरण में एक पूरा विश्व क्या है, ग्राम अवस्था में बन जाता है। एक ग्राम, भूमंडलीकरण ग्लोबलाइजेशन के अंदर में पूरा विश्व क्या है, एक ग्राम बन जाता है। ग्राम मतलब गांव, ठीक है, जहां पर सभी का पहुंच एक दूसरे के पास होता है, ठीक है। अमेरिका की कंपनी भारत के अंदर में आके व्यापार कर रही है, ठीक है, चाइना की कंपनी भारत के अंदर में व्यापार कर रही है, भारत की कई सारी कंपनी जो है वो विदेशों में व्यापार कर रही है। तो इस तरह की चीज़ें ये यहाँ पे शुरू हो जाती है, जिसका विरोध किया जाता है आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में। साथ साथ में यहाँ पे ओपन डोर की जो नीति होती है, ठीक है, ओपन डोर की नीति क्या होता है, जहां पर हम पूरी तरह से अपने ना देश का रास्ता खोल देते हैं विदेशी कंपनियों के लिए, ठीक है, कि आप आइए हमारे यहाँ पे व्यापार कीजिए। तो आर्थिक राष्ट्रवाद में इसका भी विरोध किया जाता है। साथ साथ में मुक्त व्यापार जो होता है ना, जहाँ पे जिस तरह जहाँ पे किसी भी तरह की पाबंदी नहीं है, ओपन डोर या मुक्त व्यापार दोनों ऑलमोस्ट सेम ही है, सिमिलर ही है। तो मुक्त व्यापार की जब हम बात करते हैं कि जहाँ पे कोई पाबंदी नहीं है, बिना पाबंदी के व्यापार करना, ठीक है, पूरा पाबंदी रहित व्यापार करना, वो ओपन डोर कहलाता है या मुक्त व्यापार कहलाता है। तो आर्थिक राष्ट्रवाद में इसका भी विरोध किया जाता है। वो नॉर्मली आर्थिक राष्ट्र में स्वदेशी उद्योगों को बढ़ावा देने की बात की जाती है, ठीक है, स्वदेशी रोजगार को बढ़ावा देने की बात करती है। और जो भी आर्थिक नीतियां बनती हैं, कोई भी अगर हम नीतियां बना रहे हैं, ठीक है, आर्थिक नीतियां, तो उसमें ये इंपॉर्टेंस दी जाती है कि वो नीतियां हमारे देश के लिए हितकारी हो, हमारे राष्ट्र के लिए हितकारी हो, हमारे राष्ट्रवाद के संदर्भ में हो, उसको ध्यान में रखकर यहाँ पे उसका निर्माण किया जाता है। I hope so आपको ये पूरा टॉपिक आर्थिक राष्ट्रवाद समझ में आया होगा। अगला टॉपिक की हम बात करें यहाँ पर, तो आर्थिक राष्ट्रवाद की जो विचारधारा है उसका विकास किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से वो आगे बढ़ा, ठीक है, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेडरिक लिस्ट करके एक विचारक आते हैं, इतिहासकार आते हैं, जो आ, जो आर्थिक राष्ट्रवाद की विचारधारा है उसका वहाँ पे वो जन्मदाता के तौर पे माना जाता है कि उन्होंने इसका विचार को आगे बढ़ाया, ठीक है। उन्होंने धारणा सबसे पहले आर्थिक राष्ट्रवाद की जो धारणा थी उसको सबसे पहले उन्होंने सबके सामने रखा, ठीक है। तो इनका जो पूरा टाइम पीरियड देखोगे, ठीक है, तो 1789 से लेकर 1846 तक, 1846 तक ये पूरा इनका टाइम पीरियड रहता है। फ्रेडरिक लिस्ट इसका पूरा नाम है, इनका नाम है। आर्थिक राष्ट्रवाद की धारणा को सबसे पहले इन्होंने सबके सामने रखा था, ठीक है। और ये एक राष्ट्रवादी, ठीक है, आर्थिक राष्ट्रवादी के तौर पर ये जाने जाते हैं विचारक, आर्थिक राष्ट्रवादी विचारक के तौर पर ये जाने गए, ठीक है। फ्रेडरिक लिस्ट की अगर मैं बात करता हूं तो ये मानवता के लाभ हेतु, ठीक है, आर्थिक नीतियों का मूल्यांकन किया। जो भी नीतियां बनाई जाती थी सरकार के द्वारा, किस तरह की नीतियां किस तरह से वर्क करती हैं, क्या वो मानवता के लिए इंपॉर्टेंस है, जो भी लोग रहते हैं उस समाज के अंदर में, सोसाइटी के अंदर में, तो क्या उनके लिए वो वैल्यूएबल है, उसका उन्होंने मूल्यांकन किया, वो किया, उनका वो सर्वे किया, पूरा एकदम एनालाइज किया। और उसके बाद उन्होंने ये इंपॉर्टेंस वर्डिंग कहा कि जो भी नीतियाँ बनाई जाती हैं वो व्यक्ति के लाभ के लिए नहीं बनाना चाहिए। अगर मान लो गवर्नमेंट ने कोई नीति बनाई, कोई पॉलिसी बनाई, तो उसका इंपॉर्टेंस ये नहीं होना चाहिए कि उस व्यक्ति को, उस समाज के अंदर में रहने वाले व्यक्ति को प्रॉफिट होगा, ठीक है। उसका इंपॉर्टेंस ये होना चाहिए कि उस व्यक्ति के प्रॉफिट से उस राष्ट्र को प्रॉफिट होगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंस देके चलना चाहिए। आज के समय में मैं यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ, आप मेरी वीडियो देख रहे हो, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है, आपका हमारा पढ़ाया हुआ तरीका अच्छा लग रहा है, आपको समझ में आ रहा है, तो आप हमें हेल्प कर सकते हो। किस तरह से? सब्सक्राइब करके, लाइक करके, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके। ये तो अलग बात रही। यूट्यूब पे हम पढ़ा रहे हैं, यूट्यूब से हमें अर्निंग मिलती है, डॉलर में मिलता है, ठीक है। तो वो जो डॉलर आ रहा है तो वहाँ पे मेरी अपनी खुद की अर्निंग नहीं है, ठीक है। वहाँ पे क्या है, एक मेरा खुद का विकास नहीं है, मेरा खुद का प्रॉफिट नहीं है, वहाँ पे इस राष्ट्र का भी प्रॉफिट है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, विदेशी मुद्रा को हम भारत के अंदर में ला रहे हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उस तरह से राष्ट्र का भी योगदान है। तो जो भी गवर्नमेंट पॉलिसीज बनाए, ऐसा ना हो कि सिर्फ ना एक पर्टिकुलर उद्योग का विकास हो रहा हो, ठीक है, वहां पर उस उद्योग के साथ साथ में राष्ट्र का भी विकास हो, उसके बारे में जोर दिया जाता है। जिसके लिए यहाँ पे टैक्स नीति, कर नीति की भी बात की जाती है। किसके द्वारा? फ्रेडरिक लिस्ट के द्वारा, कि कर नीति को भी लागू करना जरूरी है। अगर मान लो आपने खुला छोड़ दिया कि भैया जाओ व्यापार करो, तो वो तो व्यापार कर रहा है बंदा, प्रॉफिट कर रहा है और वो लाभ कमा कमा करके खुद ही अमीर बनता जा रहा है। राष्ट्र का क्या प्रॉफिट हुआ, राष्ट्र का क्या फायदा हुआ, उन्होंने राष्ट्र के बारे में कहाँ सोचा, आर्थिक राष्ट्रवाद की विचारधारा कहाँ रही? तो फ्रेडरिक लिस्ट कहते हैं भैया टैक्स को यहाँ पे इंप्लीमेंट करना चाहिए। गवर्नमेंट जो भी पॉलिसी बनाती है, सरकार जो भी पॉलिसी बनाती है, उसका सही से मूल्यांकन करना चाहिए। व्यक्तिगत जो आर्थिक है उसका मूल्यांकन करना चाहिए। क्यों मूल्यांकन करना चाहिए? मूल्यांकन करने से ये होगा कि अगर वो जो भी नीतियां हैं क्या वो राष्ट्र के संदर्भ में यूजफुल हैं, उसके बारे में हमें पता चलेगा। अगर यूजफुल हैं तो राष्ट्र को किस तरह से बेनिफिट होगा वो हमें पता चलेगा। तो फ्रेडरिक लिस्ट इस बात पे वो जोर देते हैं, ठीक है, समझ में आता है।
यहाँ पे साथ साथ में कि ये भी कहते हैं वो कि व्यक्ति राष्ट्र के सदस्य है और आर्थिक नीतियां केवल व्यक्तियों के लाभ हेतु नहीं है। ठीक है, जो व्यक्ति है, एक जो आदमी है, वो क्या है भैया, राष्ट्र का ही तो पार्ट है। मैं भारत में रह रहा हूँ तो भारत का ही तो पार्ट हूँ, भारत से मैं तो अलग हूँ नहीं। तो अगर कोई नीति बनाई जा रही है तो सिर्फ मेरे संदर्भ में बनाई जाए, ये गलत है। तो जो भी नीतियाँ बने वो मेरे साथ साथ में राष्ट्र के लिए भी इंपॉर्टेंट हो, ये जरूरी होती है। ठीक है, समझ में आता है। और जो आर्थिक नीतियों का झुकाव है राष्ट्र के प्रति थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, इसके बारे में वो बात करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। और आर्थिक नीतियां जो भी बनाई जा रही है वो देश की सांस्कृतिक, ठीक है, राजनीतिक और सभी चीज़ों को देखते हुए, उसके झुकाव को देखते हुए उसको बनाया जाना चाहिए। सपोज करो टिकटॉक हमारे भारत में बैन कर दिया गया, जबकि टिकटॉक टिकटॉक से भी हमारे भारत सरकार को अर्निंग होती थी, टैक्स हमें मिलता था, फिर भी हमने बैन किया। रीज़न क्या था? सॉरी, रीज़न क्या था कि भारत सरकार ने कहा कि हमारे सांस्कृतिक, ठीक है, हमारी सुरक्षा को, उसकी भावना को आहत हो रहा है, उसके कारण से बंद किया जाना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे फ्रेडरिक लिस्ट इस बात पे भी जोर देते हैं कि जो भी नीतियाँ बनाई जा रही है, जो भी पॉलिसी बनाई जा रही है, राष्ट्र के संदर्भ में लाभ को ही सिर्फ नज़र हम नहीं देख सकते कि लाभ प्रॉफिट हो रहा है, टिकटॉक से हमें प्रॉफिट मिल रहा है तो उसको चालू रहने दो, ऐसा नहीं देख सकते। पोर्नोग्राफी को भारत के अंदर में बंद किया बंद किया गया, बैन किया गया है। ठीक है, आप पोर्नोग्राफी देख नहीं सकते ऑनलाइन। रीज़न क्या है कि भारत को उससे प्रॉफिट तो होता था, अर्निंग सोर्स तो मिलती थी, बट गवर्नमेंट को उसने देखा कि मॉरलिटी, जो लोगों के अंदर में जो मॉरलिटी वो नुकसान हो रहा है, हमारे सोसाइटी के अंदर में प्रॉब्लम आ रही है, उस वो नुकसान हो रहा है। टिकटॉक से हमें सोसाइटी सोसाइटी के अंदर में नुकसान हो रहा है, ठीक है, सांस्कृतिक जो चीज़ें हैं वो नुकसान हो रहा है, हाथ हो रही है, तो उसके कारण से गवर्नमेंट ने अपने लाभ को नज़रअंदाज करते हुए वहाँ पर उसको कड़े कदम उठाए। ठीक है, तो यहाँ पे फ्रेडरिक लिस्ट इसके बारे में भी बात करते हैं कि जो भी पॉलिसी बनाई जाए वहाँ पर राष्ट्र को इंपॉर्टेंस दी जाए, राष्ट्र की संस्कृति को इंपॉर्टेंस दी जाए, राष्ट्र की जो धारणा है उसको इंपॉर्टेंस दी जाए, व्यक्ति के लाभ को ना देखते हुए राष्ट्र के लाभ को भी देखा जाए। ठीक है, उसके संदर्भ में वो पॉलिसी का निर्माण किया जाना चाहिए, ये फ्रेडरिक लिस्ट ने कहा। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। यहाँ पे एक और आते हैं, एक और विचारक आते हैं जिनका नाम है जोहान गॉटबिल। ठीक है, जोहान, ये जोहान, इनका पूरा नाम है जोहान गाटलिब करके, गाटलिब करके इनका पूरा नाम है। ये इनका जो टाइम पीरियड है सत्रह सौ बासठ से लेकर 1814 के तक इनका पूरा टाइम पीरियड रहता है, 1814 तक ये आते हैं। तो ये कहते हैं कि आर्थिक राष्ट्रवाद स्वावलंबन पर बल देती है। स्वावलंबन मतलब क्या होता है कि अपने आप बढ़ने पर बल देती है, किसी के भरोसे नहीं रहना। ठीक है, ये नहीं कि भारत के अंदर में एप्पल कंपनी आकर फोन बनाएगी तभी हम फोन चलाएंगे, माइक्रोमैक्स है, ठीक है, दूसरी कंपनी है लावा है, तो वो मतलब अपने आप भी बढ़ने की कोशिश करना, स्वावलंबन, अपना काम खुद करने पर जोर देना, उसके ऊपर में यहाँ पे जोहन ने कहा कि ये भी एक आर्थिक राष्ट्रवाद का कदम होना चाहिए। साथ साथ में वो कहते हैं कि हस्तक्षेपकारी राज्य का समर्थन करते हैं। हस्तक्षेपकारी राज्य क्या मतलब ऐसा राष्ट्र जो अलग अलग पॉलिसीज में अगर पब्लिक का लाभ हो रहा है तो उसके अंदर में भी वो अपना हस्तक्षेप कर सके, उसको इंटरप्ट कर सके कि भैया ये गलत है, यहाँ पे ये प्रॉफिट है, ये लाभ है, उसके अंदर में हस्तक्षेपकारी राज्य का ये समर्थन करते हैं। हस्तक्षेपकारी राज्य क्यों जरूरी है? तो कहते हैं जनता की आर्थिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ये जरूरी है। ठीक है कि अगर जनता की जो आर्थिक आवश्यकता है उसका पूर्ति के लिए जरूरी है, राष्ट्र की बेनिफिट के लिए जरूरी है हस्तक्षेपकारी राज्य। साथ साथ में रोजगार सुनिश्चित करेगा। अगर मान लो एक राष्ट्र, ठीक है, एक उद्योगपति क्या कर रहा है, व्यापार कर रहा है, बहुत ज्यादा प्रॉफिट कमा रहा है, पर वो राष्ट्र को फायदा नहीं दे रहा। राष्ट्र को फायदा कैसे दे सकता है? टैक्स पे करके। ठीक है, बिल्कुल टैक्स पे करके। टैक्स पे करने के साथ साथ में अगर वो रोजगार भी दे तो राष्ट्र को क्या होगा, राष्ट्र के अंदर में रहने वाले लोगों को बेनिफिट होगा। और वो रोजगार देगा तो रोजगार, मान लो मुझे नौकरी मिली तो मैं नौकरी कर रहा हूँ, ठीक है, नौकरी कर रहा हूँ तो नौकरी में से टैक्स में पैसे जो मिलेगा उसका भी तो टैक्स में पे करूंगा ना, तो गवर्नमेंट को तो डबल फायदा हुआ, उधर कंपनी से भी लिया उसने पैसे, टैक्स लिया, और जिसको उन्होंने नौकरी दिलवाया उससे भी टैक्स लिया। ठीक है, तो राज्य हस्तक्षेपकारी हो, रोजगार उत्पन्न हो, ठीक है, तो इस तरह से वो चीज़ें वो देखता है। ठीक है, वेतन और मूल्य का निर्धारण राज्य के अंडर में आना चाहिए, ये इसके बाद पर जोहन जोर देते हैं। घरेलू मूल्य का नियंत्रण पर जोर होना चाहिए, पूरा मतलब कंट्रोल किसके हाथ में होना चाहिए, राज्य के हाथ में। अगर हम कुछ सामान बेच रहे हैं, किस तरह से कर रहे हैं, तो बाहर विदेशी मार्केट या फिर किसी और जगह पे डिपेंड नहीं होना चाहिए। घरेलू मूल्य मतलब घरेलू हाथ पे ही, मतलब जो राज्य है उसके हाथ में पूरा मूल्य कंट्रोल होना चाहिए, इसके बारे में जोहन वर्क करते हैं। ठीक है, मुद्रा प्रणाली के ऊपर वर्क करते हैं कि मुद्रा प्रणाली होना चाहिए। अगर हम आर्थिक राष्ट्रवाद की बात कर रहे हैं तो मुद्रा जो होना चाहिए, मुद्रा विनिमय मुद्रा, उसके ऊपर में जोर देते हैं। विदेशी व्यापार को वो रोकने की बात करते हैं, विदेशी व्यापार पर निषेध करने की बात वो करते हैं कि विदेशी व्यापार नहीं होना चाहिए। आर्थिक राष्ट्रवाद की जब हम बात करते हैं, बढ़ावा की बात करते हैं, तो वहाँ पे विदेशी व्यापार का वो जगह नहीं देते हैं। ठीक है, समझ में आता है। ये वाला भी टॉपिक आपका क्लियर हो गया ऑलमोस्ट। ठीक है, अब हमारा लास्ट टॉपिक है, तीसरा टॉपिक, भारतीय आर्थिक राष्ट्रवाद। देखो, भारत के अंदर में कभी भी आर्थिक राष्ट्रवाद रहा ही नहीं, यहाँ पे साम्राज्यवादी राष्ट्रवाद रहा, साम्राज्यवादी आर्थिक राष्ट्रवाद रहा। देखो, साम्राज्यवादी आर्थिक राष्ट्रवाद या आर्थिक साम्राज्यवाद रहा, इसका रीजन क्या है? राष्ट्रवाद रहा ही नहीं। राष्ट्रवाद की मतलब क्या होता है कि जहां पर हम राष्ट्र की भावना को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, पर जब ये पूरा विचारधारा आर्थिक राष्ट्रवाद की विचारधारा आई तो भारत उस समय क्या था, अंग्रेजों का गुलाम था। ठीक है, और अंग्रेजों का ऑलमोस्ट 200 सालों तक गुलाम रहा, जिसके कारण से भारत के अंदर में आर्थिक राष्ट्रवाद की विचारा की विचारधारा की बजाय साम्राज्यवाद की आर्थिक विचारधारा रही, जिसके अंदर में साम्राज्यवाद के तहत दो चीजें पूरे विश्व के अंदर में बहुत ज्यादा तेजी से उस टाइम पर बढ़ रहा था। पहला था औद्योगिकरण। ठीक है, औद्योगिकरण से क्या हुआ, व्यापार में बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ावा हुआ। ठीक है, पूरे अलग अलग तरह की कंपनियां आई, व्यापार हुआ, जिसमें कच्चे माल का इधर से उधर ढोना, ये सारी चीजें चल रही थी। ठीक है, तो ये एक कारण देखा गया जहां पे आर्थिक साम्राज्यवाद भारत के अंदर में देखा गया।
दूसरा यहाँ पे कारण आता है क्या, प्रतियोगिता, कंपटीशन। पूरा ये जो दौर था कंपटीशन का दौर रहा, जिसके अंदर से बहुत ज़्यादा प्रतिस्पर्धा रही, बहुत ज़्यादा कंपनियां आई, ठीक है, व्यापार करना शुरू हुआ, नई नई टेक्नोलॉजी का विकास हुआ, औद्योगिकरण के अंदर में नई नई तकनीकें अपनाई गई, ठीक है। और इस पूरे दौर को भारत के जो लोग हैं या जो विचारक हैं वो आर्थिक राष्ट्रवाद की बजाय आर्थिक साम्राज्यवाद के तौर पर उसको डिफाइन करते हैं कि भारत का पूरा दौर आर्थिक राष्ट्रवाद का रहा ही नहीं, आर्थिक साम्राज्यवाद का रहा। अगर हम भारतीय संदर्भ में आर्थिक राष्ट्रवाद को देखें कि भारतीय संदर्भ में आर्थिक राष्ट्रवाद है क्या, तो कई सारे इतिहास मतलब विचारक आए, ठीक है, कई सारे राष्ट्रवादी नेता है जिन्होंने आर्थिक राष्ट्रवाद की जो आइडियोलॉजी है उसका वहां पे समर्थन करते हैं। कौन कौन आता है तो उसके बारे में मैं बात करूं तो कई सारे हैं, जिसमें सबसे पहले आते हैं राजा राम मोहन राय, जिनके समाज सुधारक के तौर पे जाना जाता है। उन्होंने विदेशों की विदेश जो नीति थी उनकी, अंग्रेजों की जो आर्थिक नीति थी उसके खिलाफ उन्होंने लिखना शुरू किया, जिसके बाद से भारत के अंदर में आर्थिक राष्ट्रवाद की भावना बहुत ज़्यादा पनपी, ठीक है। यहाँ पे आते हैं दादा भाई नौरोजी, ठीक है। दूसरे यहाँ पे आ जाते हैं महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है। वहां पे फिर आ जाते हैं रमेश चंद्र दत्त करके आ जाते हैं, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले, जी सुब्रमण्यम अय्यर, जी वी जोशी, बाल गंगाधर बनर्जी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ये जितने भी हैं ये सारे आते हैं व्यक्ति आर्थिक राष्ट्रवाद के संदर्भ में इन्होंने अपना विचार व्यक्त किया। जिन्होंने आर्थिक संदर्भ में विचार तो व्यक्त किया, क्या विचार व्यक्त किया, किस तरह का विचार व्यक्त किया, जैसे अंग्रेजों ने क्या किया, हमारे भारत से धन निकासी कर रहे थे, धन को ले जा रहे थे, धन निकासी के ऊपर उन्होंने विरोध करना शुरू किया कि धन निकासी गलत है। संसाधनों का निकासी, जो भी रिसोर्स है ना, संसाधन, उसका निकासी किया जा रहा था, संसाधनों को अपने यहाँ ले जा रहे थे, उसका उन्होंने विरोध करना शुरू किया कि ये गलत है, ठीक है। साथ साथ में क्या, उद्योगों का अल्प विकास, भारत के जो उद्योग थे उसका अल्प विकास किया जा रहा था, उसका उन्होंने विरोध करना शुरू किया कि अल्प विकास गलत है, ठीक है। साथ साथ में लोक वित्त, जो लोगों को वित्तीय प्रॉब्लम हो रही थी, जो भारत के अंदर में रहने वाले लोग हैं, उसका उन्होंने विरोध करना शुरू किया, ठीक है। कृषि व्यवस्था, भारत की जो पूरी व्यवस्था थी कृषि पर आधारित थी और अंग्रेज इस व्यवस्था को तोड़े जा रहे थे किस प्रकार से, तो ऊंची लगान लगाकर, ऊंचा टैक्स लगाकर, बड़े टैक्स, महंगे टैक्स लगाकर, उसके कारण से ये उनका विरोध करने पर उतरे। विदेशी व्यापार को बढ़ावा देना, ठीक है। अब विदेशी व्यापार को, कंपटीशन का दौर था, अंग्रेज क्या कर रही थी, अंग्रेजी सरकार विदेशी व्यापार को सिर्फ बढ़ावा दे रही थी, विदेशी व्यापार को सिर्फ प्रमोट कर रही थी, तो इसका विरोध करना ये इन राष्ट्रवादी नेताओं का मेन अर्थ रहा। और यहाँ पे भारतीय संदर्भ में हम ये देखते हैं। देखो, अगर क्वेश्चन आपका बनता है, नॉर्मली इसमें क्वेश्चन ये बनकर आता है कि आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है, तो आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है, तो आप ये तीनों पॉइंट को डिफाइन करोगे। आर्थिक राष्ट्रवाद है क्या, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि राष्ट्र, राष्ट्रवाद और आर्थिक राष्ट्रवाद तीनों को डिफाइन करते हुए आप बताओगे आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है, आर्थिक राष्ट्रवाद की विचारधारा का विकास किस प्रकार से हुआ। तो यहाँ पे दो विचारक आते हैं, फ्रेडरिक लिस्ट और जोहन, ठीक है, इनके बारे में आप बता सकते हो। एक और विचारक हैं, ठीक है, अगर हम उनकी बात करें तो वहां पे वो सिर्फ अंग्रेजी संदर्भ में बोलते हैं, थॉमस एडवुड करके उनका नाम है, जहां पे वो कागज मुद्रा की बात करते हैं विचारक के अंदर में, ठीक है, ये हो गया। तीसरा यहाँ पे आप डिफाइन करोगे भारतीय आर्थिक राष्ट्रवाद की भारत का राष्ट्रवाद किस प्रकार से, तो वहां पे भारत का आर्थिक राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद ना होकर आर्थिक साम्राज्यवाद की विचारधारा रही, ठीक है, पर कई सारे इतिहासकार आए, ठीक है, कई सारे राष्ट्रवादी नेता आए जिन्होंने आर्थिक संदर्भ में भारत के राष्ट्रवाद को डिफाइन किया। वो क्या कौन कौन से थे, तो दादा भाई नौरोजी, महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है, रामेश्वर चंद्र दत्त, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले, जी सुब्रमण्यम अय्यर, बी वी जोशी, बाल गंगाधर बनर्जी, सुरेंद्र सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ये आठ नौ इतिहासकार आर्थिक राष्ट्रवादी नेता थे, इतिहासकार नहीं कह सकते, आर्थिक राष्ट्रवादी नेता थे जिन्होंने आर्थिक राष्ट्रवाद को यहाँ पे डिफाइन किया। राष्ट्रवादी नेता थे भारत के और इन्होंने आर्थिक राष्ट्रवाद को डिफाइन किया, जिसके अंदर में वो किसका विरोध करते हैं, धन निकासी का, जो भारत से धन दूसरी जगह ले जा रहा था, संसाधन निकासी का, संसाधन लक, कच्चे लकड़ी, रेशम, ये सारी चीज़ें थी वो भारत से विदेश में ले जाया जा रहा था, उसका वो विरोध करते हैं। अल्प विकास का विरोध करते हैं, ठीक है, लोक वित्तीय का, जो भारत की जो लोग थे उनके कंगलापन जो था, उनके ऊपर बोझ पड़ रहा था, वित्तीय बोझ पड़ रहा था, उसका वो विरोध करते हैं। कृषि व्यवस्था के ऊपर लगने वाले लगानों का विरोध करते हैं, ठीक है, विदेशी व्यापार का प्रमोट करने का विरोध करते हैं। तो ये भारतीय संदर्भ में आर्थिक राष्ट्रवाद आपका पूरा रहता है। ये चैप्टर दोस्तों यहीं पर ख़त्म होता है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और जो भी स्टूडेंट्स वीडियो देख रहे हैं, अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ एक बार हमारा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और आप थैंकफुल हमें बोल सकते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है, एक मोटिवेशन मिलती है और हम अच्छे से और अच्छे से वर्क कर पा सक करते हैं, अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। एक और आपके लिए इन्फॉर्मेशन था, जो भी स्टूडेंट्स हैं जो MA History पढ़ना चाहते हैं और अच्छे से आगे कंप्लीट करना चाहते हैं, तो उनके लिए एक गुड न्यूज़ ये है कि आप हमारे चैनल The e nub को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए आपको सब्सक्राइब बटन के बगल में एक ज्वाइन का बटन मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे जो भी अपडेट होगा आपको टाइम टू टाइम, कई सारी क्लासेस पेड क्लासेस होती हैं तो उसका टाइम टू टाइम आपको अपडेट मिलता जाएगा, आप ज्वाइन करके भी बेनिफिट ले सकते हैं। कई सारे क्वेश्चन हैं, ज्वाइन करने के बाद आप डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.